इमेजिन तुम एक बॉई हो, तेरा बेटा एंजिनियर बनेगा, और जो लड़किया है वो भी एक मट के लिए इमेजिन कर लेगा, जो एक लड़की से बात करने का सोचता है, और ये कहानी है, सिक्स्ट क्लास के, और ये बात वो डेली सोचता, कल करने का, आस तो पक्का गल आस तो मम्मी के सम करी लेंगे, और ये बात ये सोचते-सोचते कितने दिन निकल जाते हैं, छे, साथ, अब ये करते-करते आ जाता है, स्कूल का लाज़ दे, इस दिन सबको कुछ ना तो कुछ पफॉर्म करना होता है, हमारा बॉई ये सोचता है कि अब तो बात करनी पड़ेगा भाई, अब तो लाज़ दे है, तो अपने दोस्तों के पास सला जाता है, इस बात को लेके अफिर उसके दोस्तों से हसला अपजाई करते हैं, भाई, तू तो श्टू बड़ा देगा अपना, ये चवणनी की लोपी परन के पता है क्या लग रहा है, सला बंदर के थाएकर ब्लाद के परन करते ही, भाई, अज तो बात करती है, अब जούμε देखि ब्लाव कने रहे होँटेज के लूटेते चुत बंद गमरे के रूम मेन, इस यािरí नहीं हो जाएकर नहीं, नहीं होगी कि अग्यांद या प्रफॉर्म कर पाते हिं तो आगे पटा चलेगा बट अगर आपके इस्टोरी सिमिलेडिस बाउ अगे इस बाइड ड़े कंट्रोलि आपके स्टोरी सिमिलेर तुन इस बॉल्ज यह बॉर पंपय। और दूइंग सम एक्ष्ट्रा और एक्षिन चेंजिस एक बार मैं जब विद्यमंदिर के टाइम पर अपने टीचर के पास गया था एक कंप्लें लेके गया था अपनी दीदी के साथ महां पर बहुत सारे टीचर तो उन्होंने मेर से कुछ सवाल पूछ लिया कि भाई ये बत भाई नजरे नजरों का मिलना बहुत जरूरी है आए कॉंटक्त बनाएं कैसे सिंप्री दूइंग प्राक्टिस में इंग आई कॉंटक्त दे रेंड़न पीपल और या फिर हम जहां भी जाते हैं कॉलिट या फिर कहीं गूमने मूमने मूला तो आई कॉंटक्त बिल मुत कर आई कॉंटक्त नहीं तोड़ना और जब भी तोड़ना है तो होरीजॉंटली तोड़ना है एंड टेक इस तिंग आज चैलेंग इंपॉर्टन पॉंट्ट यह प्रैक्टिस अपने घर के आसपास बिल्कुल मुत करना और हम इस चैलेंज के कंप्लीट करने के बाद हमें मेरा मेरा इक दोस्ता है जो फ़र्स्ट धियर में ता जाबकर वे विव अभी तक इन ही से बात कर रहे हैं और जिसे मैंने उसे बात कराया थि दॉली तक कंप्ला उसने कुछ नूव कनेक्षं हैं आकर अगे उसी सब्सार्कल में रहता है उसी सरकल 뭐가 अना-जाना अब आपको सीखना है कि अब अपने आपको अब लोगों के सामने कैसे रहे हैं अब जब हम किसी को अप्रोच करते हैं तो हमें पता होता है कि इसको अप्रोच कर रहे हैं वो कौन है मतलब अगर तुम्हें कोई अप्रोच कर रहा है और सामने वाले को तो यह भी नहीं पता हो जानते नियो यह बात में अपने experience से बुल है तो तू नर्वस होगे की नहीं होगा है तू नर्वस हैब झाल हुगा है जोट बढ़ाभी मैं तो बढ़ादा वह जब वह जागा अग्न काई नर्वस होगे और वह आपने नर्वस होगे अगर दोपा करहा है । 2प कोलेज में आया तो मैं वीडियो एटिंग सिरू किया और अपने हेल्थ के ओपर द्यान देना शुरू किया आपको वह इसके लेकता मठी से आनीत है तभी जाके आप कॉंफिडेंट फिल करोगे इस अब आउट दप्रोसेस वह प्रोसेस तुमें बार बार याद दिलागी कि तुम अपने लिए कुछ काम कर रहे और तुमारे पास कोई गोल है और जब भी तुम अंडर कॉंफिडेंट बैट के लिखते सारे गान नेते तो मतलब इनका परफॉमेंस तो बहुत तगड़ा चला जाता है लब कॉंफिडेंस तीन होगा एक दम हाई और मतलब यह ऐसा फील कर रहे होते हैं कि भाई रॉक स्टार है हम तो अपने कॉले में स्कूल की नहीं जल रही थी कॉलेज कहां स इस हो जाता है जैसे उसके पड़ जाता था उसको बुलाता था जैसी फूलना शुरू करता है हाई हर नर्वस ब्रेक पर घो जो बोलता है वह उसने सोचा नहीं होता辉 हाई सोचा होता मतलब वो एक Wars फोभी सारी बड़ती है था सॉघ बट यही तो मेंगें पॉρά प्रोसेस मोस्टली लग जो अंडर कॉंट्पिएंट होते हैं या फिर जिनको सोचल एंग्जाइटी होती है ड्यूटी सम बैट एक्सपिरियंस डैट दे हैपन इंडियर चाइल्डूट और चाइल्डूट हमारा बहुत सेंसिटीव होता है चाइल्डूट में हमारे साथ जो करने के लिए हमें अपनी क्रियोर सीटी को ज्यादा प्राइडिटी देनी पड़ेगी कंपेर टू हमारे जो यह जितनी भी सोचल एंग्जाइटी या कॉन्फिडेंस है क्योंकि अगर हमें एक्स्पिरियंस करना है तो जैसे अगर मेरे को कोई अक्टिविटी करनी है तो उ या फिर अपनी बातों को नोट करो लिखो अपनी जो जो तुम्हें बुरा लगता है अब कॉन्फिडेंस का मतलब यह नहीं होता कि तुम हर चीज बढ़ियां से करो या फिर कोई भी चीज बढ़ियां से करो it is about the process और अपने आपको free छोड़ देना कोई भी चीज experience करने से वो important होता है वीडियो नाते है वीडियो नाते है वोई दो कि नहीं ब्लॉगर हो गया नहीं जाल प्लॉगर यहां है वोगया वाई Space